Hello guys, welcome back to my channel science with Nikhil में। तो आज हम देखेंगे मनसबदारी व्यवस्था जो कि मुग़ल काल में थी और दो व्यवस्था मुग़ल काल में की गई थी, एक थी मनसबदारी और एक थी जागीरदारी व्यवस्था। तो हम एक एक वीडियो में आपका दो डिफरेंट वीडियो में हम मनसबदारी और जागीरदारी व्यवस्था को अच्छे से देखेंगे, ठीक है। तो आज हम देखने वाले हैं मनसबदारी व्यवस्था। तो इस वीडियो में हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे मैं इसे बता देना चाहूँगा। पहले हम लोग तो मनसबदारी शब्द का अर्थ देखेंगे, फिर मनसबदारी क्या है, फिर मनसबदारी व्यवस्था लागू करने के क्या कारण रहे होंगे जो कि मुग़ल काल में उसे अकबर को लागू करना पड़ा था, फिर मनसबदारों की श्रेणियाँ क्या क्या थीं, मनसबदारों का वेतन क्या था और मनसबदारों की पदोन्नति कैसे होती थी। तो धीरे धीरे हम लोग एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट ये चीज़ हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा और एग्जाम रिलेटेड भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले देखेंगे मनसबदारी शब्द का अर्थ क्या होता है। तो मनसब एक अरबी वर्ड है, ठीक है, जिसका अर्थ होता है पद, प्रतिष्ठा, पदवी या दर्जा, ठीक है। तो मनसब कहाँ से लिया गया था? तो अरबी भाषा से लिया गया था और इसका पद इसका मतलब होता था पद, प्रतिष्ठा, पदवी या दर्जा, ठीक है। और ये मुगल काल में यह किसी व्यक्ति का, व्यक्ति का अधिकार वर्ग में उसके स्थान, वेतन या राज दरबार में उसकी प्रतिष्ठा एवं स्थान को निर्धारित करता था। मतलब एक उसका पद या प्रतिष्ठा को ये चीज़ आपका वो मतलब एक चीज़ से ये डेनोशन था कि ये मनसब मनसबदार है। और जैसे कि मंत्रिपरिषद में सबको अलग अलग पोस्ट होते हैं, उसी तरह मनसबदारी भी एक पोस्ट था आपका। इस प्रकार मनसबदारी व्यवस्था की अग्रलिखित विशेषताओं को समझना आवश्यक है। तो इसकी क्या क्या विशेषता रही थी ये हम लोग एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट देखेंगे। तो मनसब कोई पद या उसका प्रतीक नहीं था। तो यहाँ पर एक तरह से बोला गया है कि इसको पद नहीं कहा गया था, बस ये एक डिनोशन था कि हाँ ये एक मनसबदार है, उसका कोई प्रतीक भी नहीं था, ठीक है। प्रतीक तो एक ही का होता है, सिर्फ एक ध्वज का प्रतीक होता है, ये इसका प्रतीक नहीं था। यह केवल मनसब प्राप्त व्यक्ति के दरबार एवं अधिकारी वर्ग में स्थान को प्रदर्शित करता था। तो ये किसको प्रदर्शित करता था? यह एक मनसब प्राप्त व्यक्ति, मनसब प्राप्त मतलब मनसब मतलब आपका यहाँ पर सीधा सीधी समझिए कि उस पर व्यक्ति को कुछ एक जिम्मेदारी दी गई है, सीधी सी बात ये समझ गए, ठीक है। दूसरा पॉइंट, मनसबदार मनसबदार सैनिक अधिकारी ही होंगे, यह आवश्यक नहीं है। मतलब कि ऐसा नहीं है कि मनसबदार को सिर्फ सैनिक का ही देखभाल या फिर सैनिक का ही रखरखाव की जिम्मेदारी देगी, बादशाह के मन मुताबिक वह किसी को भी पद में वो जा सकता था। तो यही एक मनसब का मतलब हुआ, ठीक है। मनसबदार से अनेक स्तर एवं योग्यता के अनुसार किसी भी पद पर कार्य कराया जा सकता था। तो जैसा कि समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति जिस योग्य है उस योग्य उसको काम दे दिया गया, ठीक है। मन तीसरा पॉइंट है, मनसब का दर्जा उसकी पदवी का सूचक नहीं था। मतलब ऐसा नहीं था कि मनसब से ही उसके पद के पद को आप जानिएगा, ऐसा नहीं था। मैंने जैसा कि बताया दूसरे पॉइंट में कि जिसका जैसा आपका क्वालिटी था उस पर वो, वो शिफ्ट करा दिया जाता था, ठीक है। एक छोटा मनसबदार एक बड़े मनसबदार से उच्च पद पर नियुक्त किया जा सकता था। मतलब ऐसा नहीं था कि आप छोटा मनसबदार है तो बड़े पे नहीं जाएगा, ये चीज़ फ्लेक्सिबिलिटी वहाँ पर थी। चौथा आ जाती आ जाइए, मनसब या फिर मनसबदार द्वारा रखे गए घोड़े, हाथियाँ व सैनिकों की संख्या को भी प्रदर्शित करता था, किंतु वास्तव में घोड़े आदि की संख्या मनसब के बराबर ना होकर अक्सर कम होती थी। मतलब ऐसा नहीं होता था कि जैसे मान लीजिए एक मनसबदार को बोला गया कि फिफ्टी आप घोड़े रख सकते हैं, तो ऐसा नहीं था कि वो फिफ्टी रखेगा, उसमें कम भी रख सकता था। और यह संख्या क्या करती थी, सरकार द्वारा निर्धारित की जाती थी। जो सरकार वहाँ की जो गवर्नमेंट थी, वहाँ का जो परिषद था, अगर वो जो संख्या रखने को कहेगा वही मनसबदार वो संख्या को रखेगा, ठीक है। अब आ जाइए, आपके मन में अभी एक सवाल उठ रहा होगा कि ये मनसब मनसब जो मैं बोल रहा हूँ इसकी क्या व्यवस्था व्यवस्था क्या थी, इसकी मनसबदारी की व्यवस्था क्या थी, मतलब ये किस टाइप से व्यवस्थित कैसे था ये। तो मुगल कालीन सैनिक एवं प्रशासनिक व्यवस्था का मूल आधार मनसबदारी व्यवस्था थी, ठीक है। इसका सैनिक और प्रशासन का ही जो व्यवस्था था वो मनसबदारी ही थी, ठीक है। मुगल शासकों में सर्वप्रथम अकबर ने इसका व्यवस्था की थी और इसकी व्यवस्था करने का या फिर स्थापना करने का डेट है पंद्रह सौ छियासठ ईस्वी में लागू कर दिया गया था। और ऐसा नहीं है कि अकबर के द्वारा ही लाया गया था, अकबर से पहले भी ये सल्तनत काल में भी चल रहा था, मगर अकबर ने इसको स्थायित्व प्रदान किया, इसको सुदृढ़ बनाया, इसमें कुछ संशोधन किए और इस चीज़ को वो लागू किए, ठीक है। इसी कारण इस व्यवस्था का जनक अकबर को ही माना जाता है, ठीक है। और ऐसा प्रतीत होता है कि अकबर इस व्यवस्था की प्रेरणा खलीफा अब खलीफा अब्बा सईद से लिया था। तो ये अकबर किससे प्रेरणा लिया था इस मनसबदारी का? तो खलीफा अब्बा सईद से इसकी वो प्रेरणा लिया था। और इसके बाद चंगेज खां तथा तैमूर द्वारा इस व्यवस्था को भी अपनाई गई थी। जैसा कि मैंने कहा कि इसको पहले भी चलते आ रहा था और इसी के द्वारा ये आपका अकबर ने इसे स्थायित्व प्रदान किया। बर्नी अपने इस मनसबदारी में अपना एक वाक्य लिखे हैं कि दस घुड़सवारों वा, वाले मनसबदार को सेनानायक जिसे रक्सेल कहते थे, सौ सौ घुड़सवारों वाले नायक को क्या करते थे, सिपहल सलार कहते थे, और एक हज़ार घुड़सवार नायक को क्या बोलते थे, अमीर कहते थे, और दस हज़ार घुड़सवारों के मालिक को कहते थे मलिक, और एक लाख जो घुड़सवार रखते थे उनको खान बोलते थे। ये आप बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको नोट वाइट नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में आप अगर ये लिखते हैं तो बहुत ही आपको अच्छे से मार्क्स मिल सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार स्पष्ट है कि मनसबदारी व्यवस्था अकबर के पूर्व में ही थी, जैसा कि मैंने कहा, और इस व्यवस्था का मूल आधार दशमलव प्रणाली थी। दशमलव प्रणाली का मतलब है कि दस के मल्टीपल में, या फिर दस रखेगा, बीस रखेगा, तीस रखेगा, सौ रख सकता है, एक लाख, मतलब वो दस का, ऐसा नहीं है कि दो सौ नब्बे रख रहा है या फिर तीन सौ नब्बे, ऐसा कुछ नहीं था, वो टेन दशमलव के में चलता था, ठीक है।
उसके बाद मनसबदारी व्यवस्था लागू करने के क्या कारण रहे होंगे, ऐसा क्या कारण आन पड़ा कि आपको मनसबदारी व्यवस्था को अकबर को अपने काल में लाना पड़ा। तो इससे क्या हुआ कि अकबर ने जब वो शासन में आया तो उसने अनुभव किया था कि सुदृढ़ शासन की स्थापना के लिए उसे एक नियम, नियमों का प्रशासनिक नियमों को कुछ कुछ ऐसे नियम बनाने होंगे जिसके उसकी प्रशासनिक व्यवस्था को अच्छे से वो रख सके, मतलब कम भ्रष्टाचार फैले और लोग अच्छे से अपना जीवन यापन कर सके, ठीक है, जिससे प्रशासन से जुड़े प्रत्येक व्यक्ति को अपनी स्थिति, शासन के प्रति अपने उत्तरदायित्व की जानकारी हो तथा योग्य व्यक्ति को उन्नति के लिए समुचित अवसर मिले। मतलब इस, इस व्यवस्था को लाने के प्रति उनका पीछे मकसद ये था कि जो व्यक्ति जिस योग्य है उस व्यक्ति को उस पोस्ट पे वो सीधा सीधी नियुक्त कर दे। तो अकबर के क्या कारण रहे थे अकबर के मन में, वो क्या कारण थे जिससे वो उसने इस व्यवस्था को लाया, मैंने इस पर पॉइंट वाइज लिख दिया है, मैं पढ़ देता हूँ एक एक पॉइंट को। तो पहला पॉइंट था, केंद्रीकृत सेना का समुचित विकास न होने के कारण सेना संबंधी प्रत्येक कार्य के लिए सैन्य सरदारों की सेना पर निर्भरता रहना पड़ता था। मतलब इससे पहले से क्या होता था कि सरदारों पर ही ये पूरा निर्भर रहना पड़ता, जो जो मुख्य मुख्य सरदार थे उन्हीं पे वो सेना निर्भर रहती थी। मगर अब इसे क्या कर दिया गया, मनसब अगर सबको प्रदान किया गया तो सबके पास कुछ कुछ सेना रहती थी, ठीक है। दूसरा है, राज्य की आय का अधिकांश भाग इस सैन्य सरदारों की को उनकी सेवाओं के बदले में खर्च करना पड़ता था। अब क्या हो रहा है कि ये जो सरदार थे उनके पीछे बहुत मोटी रकम अकबर को खर्च करनी पड़ती थी और वो सरदार उस हिसाब से वर्क नहीं करते थे। अब क्या हो गया कि अब बहुत सारे सरदार हो गए तो सबको टेंशन है कि ज़्यादा अच्छा हम काम करेंगे तो हमको अच्छा पैसा मिलेगा, इसलिए ये चीज़ उनको लाना पड़ा। फिर तीसरा, राज्य में राजस्व की दर में एक रूपता नहीं थी। अब एक रूपता राजस्व नहीं थी, क्या था कि कोई अच्छा पोस्ट में है तो उसे ज़्यादा मिल रहा है, कोई थोड़ा लोवेस्ट में है तो उसे कम पैसा मिल रहा है। इसमें क्या हो गया, अगर एक सबको मनसब प्रदान किया गया है तो उसके हिसाब से उन लोगों को पेमेंट दिया जा रहा है, ठीक है। चौथा है, सेना असंग असंगठित थी तथा उसमें भ्रष्टाचार व्याप्त था। आप जैसे कि जान रहे हैं सेना किसी के पास ज़्यादा है, किसी के पास कम है, और इसमें क्या हुआ, बादशाह ने मनसब जिसको इसको प्रदान किया उसमें सेना की एकरूपता दिखाई दी, ठीक है। सैनिक टुकड़ियों की संख्या दिखाई कुछ जाती थी और जबकि वास्तव में कुछ और होता था। क्या होता था, सरदार अपने पास बोलते थे कि मेरे पास हज़ार सैनिक है, मगर उसके पास वास्तव में उतने होते भी नहीं थे, वो पेमेंट ले लेता था, ठीक है। तो यही है कारण की वजह से उन्होंने मनसबदारी व्यवस्था को लाना आवश्यक समझा, ठीक है। और इससे क्या हुआ कि सेना का जो जो सेना व प्रशासन में व्याप्त भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए यह व्यवस्था लाई गई और ये बहुत ही कारगर व्यवस्था रही थी अकबर के काल में। कोई भी व्यक्ति को प्रशासनिक क्षेत्र में अपनी निष्ठा एवं कार्यकुशलता दिखा सकता था। इस व्यवस्था में जैसा कि मैंने कहा कि कोई भी व्यक्ति अपनी कार्यकुशलता को यहाँ पे दिखा सकता था। अब दाग प्रथा में संशोधन है। क्या हुआ था कि अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा घोड़ों को दागने की प्रथा को स्टार्ट किया गया था। उस चीज़ को अकबर ने थोड़ा सा संशोधन करके क्या किया कि उन्होंने जो भ्रष्टाचार सरदार थे वो क्या करते थे कि अपने एक दागा हुआ घोड़ा को दोबारा भी प्रदर्शित करवा देते थे, तो उससे कि डबल काउंटिंग हो जाती थी। तो अकबर ने इस चीज़ को बदलने के लिए क्या किया कि घोड़ों को दोनों साइड से दगवाना स्टार्ट किया। पहले एक साइड में क्या होता था, सरदार सरदार का आपका सैन्य सरदार का निशान होता था, दूसरे साइड क्या रहता था, सरकारी निशान रहता था। और यह चीज़ की जानकारी कहाँ से मिलती है, तो आईने अकबरी से इसकी जानकारी मिलती है। और इस, इसको इतना इम्पोर्टेंट समझा अकबर ने कि उसमें एक वो आपका क्या बोले, उसको एक समिति बना दिया या फिर एक विभाग बना दिया जिसका नाम था दाग महाली विभाग, ठीक है। अब मनसबदारों की भर्ती कैसे होती थी, तो मनसबदारों की भर्ती एकदम सरल थी, इसके लिए कोई ज़्यादा नियम वगैरह नहीं था या फिर क्वालिफिकेशन उतना ज़्यादा नहीं था। तो इसकी सम्राट स्वयं ही उनकी नियुक्ति करता था, जिसमें केवल योग्यता का ही ध्यान रखा जाता था, बस उनके क्या क्या क्वालिटीज़ है उसको ध्यान में रख के उसको नियुक्त किया जाता था। और क्या होता था कि मीर बख्शी जो होता था, सम्राट का खास जो व्यक्ति होता था, मीर बख्शी उसको कहते थे, वो इच्छुक व्यक्तियों को सम्राट के सामने पेश करता था। और मीर बख्शी का ही काम था कि पहले उसको देख लेना है कि क्या क्या क्वालिटीज़ है, वो डायरेक्ट सरदार को बताएगा कि क्या क्या इसके अंदर क्वालिटीज़ है, और सरदार इस क्वालिटीज़ को देख के उसे मनसब प्रदान कर देते थे, ठीक है। उसके बाद आ जाइए मनसबदारों की श्रेणियाँ। अब इसमें थोड़ा अलग अलग मत है, जैसे आईने अकबरी में ही दो श्रेणियाँ बताई गई हैं कि मनसबदारों की छियासठ श्रेणियाँ थी और उसमें भी आपका आपका आईने अकबरी में ही बताता है कि तैंतीस श्रेणियाँ थी इसकी, तो इसमें थोड़ा सा आपका मतभेद है, ठीक है। मनसबदारों का वेतन, अब मनसबदारों का वेतन बहुत ही अच्छा खासा होता था, जैसा कि जिस आपका जिस मनसब के पास मनसबदार के पास ज़्यादा सैनिक है उसका थोड़ा सा ज़्यादा वेतन होगा, जिसके पास कम है उसके पास कम होगा। तो उस समय क्या होता था कि आपको संतुष्ट रहता था कि मेरे पास इतने ही सैनिक है तो मुझे इतने ही मनसब मिल रहा है। और इस चीज़ को बार बार सम्राट चेक भी करते रहते थे कि किसके पास कितना सैनिक है। और क्या होता था इसमें, क्या होता था कि सरदार जो होते थे या फिर मनसबदार जो होते थे वो अपना जीवन बहुत ही अच्छे से व्यतीत करते थे, अच्छे वेतन से। अब इसमें पदोन्नति कैसे होती थी, तो मनसबदारों के पदोन्नति आपका आ, कोई निश्चित नियम भी नहीं थी। सरदार आपका जो बादशाह होते थे वो अगर चाहते थे तो उसका पदोन्नति आराम से कर देते थे और जिसको नहीं चाहते थे उनका नहीं भी होता था, ठीक है। अब इसमें कि सम्राट ने कुछ इसके नियंत्रण के लिए कुछ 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 अपना आ, सिस्टम लाया था, तो मैंने उसके पॉइंट में थोड़ा लिख दिया है। वो क्या थे, मनसबदार को एक स्थान से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित किया जा सकता था, गुप्तचर विभाग से निरंतर जानकारी प्राप्त करते थे, फिर घोड़ों को दागने और सैनिकों का हुलिया लिखने की प्रायः लागू की गई थी। विशिष्ट उपलब्धियाँ प्राप्त करने पर मनसब की संख्या बढ़ाकर सम्राट अच्छा कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करते थे। तो ये सब आपका इसमें पदोन्नति थी, जो कि आपका भ्रष्टाचार ना फैले इसलिए उन लोगों का बार बार जगह परिवर्तन किया जाता था, उन लोगों को प्रोत्साहित किया जाता था कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। घोड़ों के दागने की प्रथा भी दो साइड कर दी गई थी, जैसा कि मैं आप लोगों को बताया था, ठीक है। और गुप्तचर विभाग तो था ही जो सम्राट को समय समय पर इंफॉर्मेशन दिया जाता था। तो आशा करता हूँ कि मनसबदारी आपको पूरे अच्छे से समझ में आ गई होगी। और ये अकबर के द्वारा लाया गया था व्यवस्था, जो कि स्थायित्व प्रदान किए थे उनके द्वारा। और इसके बाद मैं आप लोगों को जागीरदारी व्यवस्था के बारे में नेक्स्ट वीडियो पे बताऊंगा। और इसी तरह अगर आपको लग रहा है कि ये वीडियो कुछ आपको फ़ायदे फ़ायदा दिला रहा है तो आप प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। So thank you.